नमस्कार दोस्तों, बोल्सकाई में आपका स्वागत है पूरे भारत में ज्यादा तर लोग सुभा उटकर चाय पीते हैं कुछ लोग चाय खाली पेट पीते हैं तो कुछ लोग नाश्टे के साथ लेते हैं लेकिन यहां गौर करने वाली बात यह है कि आप चाय के साथ नाश्ते में आखिर क्या खा रहे हैं। आपको बता दे कि कुछ लोग अंडे को रोजाना अपनी डाइट में शामिल करते हैं। कोई ओमलेट बना कर खाता है या फिर कोई उबला हुआ खा लेता है। इसके अलावा कोई तो चाय के साथ अंडा लेता है। चाय के साथ अंडा खाना आपकी सेहत पर भारी बढ़ सकता है। जी हां अंडे से कोई भी चीज बना कर अगर आप अपनी चाय के साथ खा रहे हैं तो यह आपके स्वास्त के लिए घा तक साबित हो सकता है। तो आइए जानते हैं वाज इस वीडियो में कि आखेर आप चाय के साथ क्यों नहीं खा सकते हैं अंडा जिस चाय से आप रोजाना अपनी दिन की शुरुवात करते हैं दरसल चाय में टैनिन होता है जो की आइरन के अवशेशन को बाधित करता है यहां तक कि अगर आप चाय के साथ किसी आईरन युक्त खादे परदात का सीवन भी करते हैं तो यह आपके लिए हानिकारक सावित हो सकता है वही बात अगर करें कि अंडे की तो इसमें भरपूर पात्रा में प्रोटीन होता है और चाय के साथ प्रोटीन युद खादे पिरदार्तों का सेवन सेहत के लिए उचित नहीं होता है चाय के साथ अंडा और अंडे प्रोटीन युद चीजे लेने से हमें बचना चाहिए आइरन युक चीजे नहीं खाने चाहिए क्योंकि सब्जियों के साथ चाय का सेवन करने से आइरन का संगलेशन नहीं हो पाता है अगर आप इस तरह चाय के साथ चीजों को लेते हैं तो आपको पेट से संबंदित पाचन जैसे दिक्कते हो सकती हैं जानकारी के लिए ये भी खाली पेट भी चाय कभी नहीं पीनी चाहिए अगर सुभा उठकर खाली पेट चाय पीते हैं तो इससे आपको गैस की समस्या का सामना करना पड़ सकता है तो दोस्तों इस वीडियो में फिलाल इतना ही वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्षिन में जरूर उसे लगो विर वड़र छाय करने में आपको कामना पाली प्राव बताव बताव चाहिए तो में पाली चाहिए और दोड़र